मेड इन इंडिया को बढ़ावा देते हुए अब भारतीय वायुसेना को और एडवांस व ताकतवर बनाने के लिए स्वदेशी रूप से विकसित हल्के लड़ाकू हेलीकॉप्टर के पहले बैच को आज राजस्थान के जोधपुर में एक समारोह में आईएएफ इन्वेंट्री को शामिल किया जा रहा है। इन हेलीकॉप्टरों को शामिल करने से भारतीय वायुसेना की युद्ध क्षमता को काफी बढ़ावा मिलेगा। एयरफोर्स में शामिल होने वाला नया हेलीकॉप्टर हवाई युद्ध में सक्षम है और संघर्ष के दौरान धीमी गति से चलने वाले विमानों, ड्रोन और बख्तरबंद वाहनों से निपटने में माहिर है। इन हेलीकॉप्टरों में से 10 भारतीय वायुसेना के लिए और पांच सेना के लिए हैं। यह हेलीकॉप्टर स्पीड, विस्तारित रेंज, उच्च ऊंचाई प्रदर्शन, कॉम्बैट सर्च एंड रेस्क्यू, दुश्मन वायु रक्षा के विनाश की भूमिका निभाने के लिए हर मौसम में मुकाबला करने की क्षमता से लैस हैं। घरेलू शेयर बाजार में हफ्ते के पहले कारोबारी दिन कमजोरी के साथ शुरुआत हुई है। आज सेंसेक्स बाजार खुलने के बाद दो सौ तिरपन दशमलव आठ छह अंकों की गिरावट के साथ सत्तावन हजार एक सौ तिहत्तर दशमलव शून्य छह अंकों के लेवल पर कारोबार करता दिखा। वहीं निफ्टी इकतालीस दशमलव आठ पाँच अंकों की गिरावट के साथ सत्रह हजार बावन दशमलव पाँच शून्य अंकों पर कारोबार कर रहा है। देश के कई राज्यों में भारी बारिश के बाद अब मानसून की विदाई हो गई है, जिससे बारिश की गतिविधियां भी फीकी पड़ने लगी है। लेकिन एक बार फिर कुछ राज्यों में मौसम का मिजाज बदलने वाला है और भारी बारिश की आशंका जताई गई है। मौसम विभाग के अनुसार बिहार, झारखंड, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, छत्तीसगढ़, सिक्किम, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह, आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्से, तमिलनाडु, केरल, गोवा और महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में भारी बारिश के साथ बादल गरजने की भी संभावना है। और उत्तर प्रदेश में दो से तीन दिनों तक मध्यम से भारी बारिश होगी। देश की सबसे बड़ी संचार कंपनी रिलायंस जियो ने कहा है कि 5G सेवा दिवाली से देश के कुछ शहरों में शुरू हो जाएगी और दिसंबर 2023 तक पूरे देश में सेवा लागू हो जाएगी। देश की तीसरी दूरसंचार कंपनी वोडाफोन ने भी शीघ्र 5G सेवा शुरू करने की बात कही है, हालाँकि इसकी शुरुआत कब होगी इस बारे में अभी कुछ नहीं बताया गया है। इस बीच बीएसएनएल भी अपना 5G नेटवर्क 15 अगस्त 2023 को लॉन्च करने की तैयारी कर रहा है। पिछले दो सालों से कोरोना की वजह से बंद महलों का मजा देने वाली luxury train palace on wheel Shahi train 12 अक्टूबर से चलने वाली है, जिसको लेकर पर्यटकों में जबरदस्त उत्साह देखा जा रहा है और 41 में से 18 सूट बुक किए जा चुके हैं। यह ट्रेन दिल्ली से चलेगी, जयपुर पहुंचने के बाद यात्री भ्रमण पर निकलेंगे। जयपुर से यह सवाई माधोपुर स्टेशन पहुंचेगी। इसके बाद इसका अगला पड़ाव चित्तौड़गढ़ होगा। फिर यह उदयपुर के लिए प्रस्थान करेगी। उदयपुर से रवाना होकर यह जैसलमेर पहुंचेगी। यह जैसलमेर से जोधपुर फिर भरतपुर आगे आगरा होते हुए दिल्ली वापस लौटेगी। जम्मू कश्मीर के खोर गली के मोंगरी से एक बस उधमपुर की ओर जा रही थी। इसी बीच उधमपुर के मानसर मोड़ पर बस पलट गई। इस हादसे में एक युवती की मौत हो गई है और दर्जनों घायल बताए जा रहे हैं। ब्राजील के राष्ट्रपति पद के चुनाव में दो प्रमुख उम्मीदवारों के बीच रन ऑफ वोट दूसरे चरण का मुकाबला होगा, क्योंकि कल हुए आम चुनाव में किसी को भी बहुमत नहीं मिल पाया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार को कुल्लू की दशहरा यात्रा में शामिल होंगे। उसी दिन प्रधानमंत्री बिलासपुर एम्स का शिलान्यास करेंगे और एक रैली को भी संबोधित करेंगे।
भारतीय हवाई क्षेत्र से गुजर रहे ईरान के यात्री विमान को बम से उड़ाने की धमकी मिली है। बम की धमकी के बाद अलर्ट जारी कर दिया गया है। यात्री जेट विमान अब चीन की ओर बढ़ रहा है। वहीं, सुरक्षा एजेंसियों को विमान की निगरानी की ज़िम्मेदारी सौंपी गई है। किडनी तथा यूरिन इन्फेक्शन के कारण लंबे समय से गुरुग्राम के मेदांता अस्पताल में भर्ती समाजवादी पार्टी के संरक्षक मुलायम सिंह यादव का स्वास्थ्य कल शाम से लगातार खराब होता जा रहा है। सांस लेने में दिक्कत बढ़ने के साथ ही ब्लड प्रेशर लो हो जाने से उनको वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया है। भाई शिवपाल सिंह यादव ने बताया कि अब 24 घंटे उनके लिए काफ़ी अहम हैं।